ओम शान्ति आज हम विश्व की उस विरल विभूती जिसको सारे भारदेश में भक्त बड़ी भावना और श्रद्धा के साथ जगतमबा आदी देवी आदी शक्ती के रूप में गायन और श्रद्धा के साथ पूजन अर्चन कर अपनी मनो कामनाओं को पूर्ण कर रहे हैं तो दूसरी ओर विध्यालियों में मा सरस्वती श्वेत वस्त्रधारणी हंस वहनी ज्ञान वीना वादनी के रूप में उसकी प्रार्थना और अर्चना कर मा शार्दे के नाम से उकार रहे हैं क्या आप जानते हैं वो ज्ञान वीणा वादनी कौन्ड आज इस रहस्य को हम जानेंगे सर्व शक्तिवान पिता परमात्मा ने जब इस इश्वर्य विश्व विद्याले की इस यग्य के स्थापना की तब इसके रहस्य का उद्ध घाटन किया परमपिता परमात्मा ने प्रजापिता ब्रह्मा के मुख कमल से सत्य ज्ञान दिया स्रश्टी के आदी मद्य अंत का ज्ञान दिया जिस ज्ञान को जीवन में धारण करने वाले ब्रह्मा वत्स ब्रह्मा कुमार और कुमारी कहलाए उन ब्रह्मा वत्सों में से ये एक विशेष्ट प्रतिभा जिसको पिता शिरी ब्रह्मा बाबा ने ओम राधे का नाम दिया बाबा ने यग्य की समस्त जवाबदारियों को आप पर सोपा ये मा जिसकी दिव्यता शालीनता सौंधरे स्वर्गिक था आपका विवेक अधित्य था आप मानवता से उपर उठकर पवित्र पुनीत श्वेत वर्ण की थी जो भी आपके सामने आता था वो आपको ओ मा मेरी मा कहें बिना रही रह सकता था आपके बारे में तो क्या कहें सर्व गुणों और शक्तियों की आप खान थी किसी भी गुण में कोई परसंटेज आपके जीवन में हमने नहीं देखा आपके जीवन की अनेक विशेशताएं यदि मैं उन विशेशताओं का वर्णन करूं तो मुझे ऐसे प्रतीत होता है कि जैसे सूरज को दीपक दिखाना है लेकिन फिर भी आपके उन अनेक धार्णाओं में से कुछ एक धार्णा जिनका प्रभाव मेरे व्यक्तित्तों पर पड़ा उन में से कुछ एक धार्णाएं जिसका प्रभाव मेरे व्यक्तित्तों पर भी पड़ा मैंने मम्मा से सीखा मम्मा कहती थी हुकमी हुकम चलाई रहा ये मम्मा की ऐसी एक गहरी धार्णा थी और इस धार्णा के कारण से हर कर्म करते हुए हमने मम्मा को निश्चिन्त और बहुत हल्का देखा चाहें परिस्तितियां विप्रीत थी लेकिन मम्मा निश्चिन्त थी करावन हार वो है हम तो केवल करन हार है ऐसी दिव्यधार्णा का प्रभाव जो हम मेरे जीवन पर पड़ा तूसरा मम्मा को बाबा में अटूट निश्चे और परमात्म ज्यान में अटूट श्रद्धा वो हमने मम्मा के जीवन से सीखा बाबा का कहना और मम्मा का करना संकल्प मात्र में भी कभी भी मम्मा ने क्विश्चन मार्क नहीं किया जो बाबा ने कहा है वही अटल सत्य है ऐसा द्रण विश्वास मम्मा में था और उसी विश्वास से मम्मा जब बाबा के महवाक्यों को सुनती थी हम सब ब्रह्मा वत्स इस बाद से परिचित हैं कि बाबा मुरली चलाते थे मम्मा बाजू में गद्दी पर बैठ कर निर्निमेश द्रिस्टी से अपलक द्रिस्टी से बाबा को देखते हुए ज्यान के एक एक रतन को बुद्धी में ग्रहन करती थी श्रवन करती थी उसकी पश्चात बहुत गहरा मनन और चिंतन मम्मा का उन महवाक्यों पर चलता था और ज्यान के उन रहस्यों को मम्मा हम सब बच्चों के सामने स्पस्ट करती थी मम्मा की बुद्धी बहुत तीक्ष्ण और कोशाक्र थी परिणाम स्वरूब एक एक ज्यान रतन को धारण कर वो श्रंगारी मूर्थ आकर्शन मूर्थ बनी साथ ही वो एक सच्ची तफस्वनी योगिन थी मैंने मम्मा से इस योग की गहन साधना के आधार पर अपने जीवन में भी उसको अपनाने का पुरूशार्थ किया जैसा की हम सब जानते हैं और सुनते आए कि ममा हर रोज प्राता दो बजे उठती थी उठकर एक आक्र चित हो एकांत्मा इस्थिती में ऐसी स्थिर हो करके उस परमात्म प्रेम में प्रभु स्मृती में कलीन हो जाती थी देहा तीत हो देहे के दुनिया से परे उस निराकार परमात्म प्राप्तियों में अनुभूतियों में ममा खो जाती थी सदेव मन मना भव की स्थिती में स्थित प्रग्या इस स्वरूप में हमने अपनी मीठी मम्मा को देखा केवल साधना के समय अमृत वेले ही मम्मा की वही स्थिती थी ऐसा नहीं लेकिन कर्म करते भी हर कर्म में मम्मा योग निस्ट होकर करती थी मम्मा के कारे में बुद्धी नहीं होती थी इश्वरिय स्मृती में स्थित होकर कर्म और योग का बैलेंस रख मम्मा कर्म करती थी मम्मा का बोलना बहुत कम था अधिक से अधिक इश्वरिय चिंतन प्रभु मिलन इस ही मस्ती में वो मस्त थी तो कर्म करते भी न्यारे और प्यारी अवस्था हमने अपने मीठी मा की देखी भले परिस्थितियां वी पृत हो चड़ाव उतार की हो स्वभाव संसकार की हो बहुत प्यार से मा उन ब्रह्मा वत्सों को विठा करके समझाती थी, सवार्ती थी मम्मा के समझाने का ढग इतना सकारात्मत था कि कैसी भी आत्मा, नकारात्मा को संसकारों में द्रण हो लेकिन उनको परिवर्तन करना मम्मा के लिए सहज था क्योंकि मम्मा की हर आत्मा के प्रती, रहम और कल्यान की द्रिस्टी थी मम्मा के चित में कभी भी किसी का कोई अउगुण नहीं रहता था मात्रुत उसके व्यक्तित्त से जलगता था हर एक उसके सामने बैच अपनी कमी और कमजोरी को महसूस कर सदा के लिए समाप्त करने का द्रण संकल्प ले लेता था साथी और एक गुण हमने ममा से देखा निर्भायता की प्रतिमूर्ती थी और उसका कारण था कि उसने अपने आपको आत्मिक स्वरूप में आत्मा निर्भाय, निर्वायर और अकाल मूर्त है इस तक्त पर स्थित किया जिसके कारण व्यक्ती हो, परिस्थिती हो, विकार हो, बुराई हो किसी के सामने ममा ना जुकती थी ना डरती थी दिल से उस मातेश्वरी जगतंबा को अपनी मीठी मममा को शत शत नमन और वंदन करती हूं ओम शान्त ओम शान्त आपी पूल झाल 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 झाल